गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सुबह सुबह की शिक्षा जगत की खबरें लेकर के मैं प्रेजेंट हो गया हूं। दोस्तों, अगर पहली बार आप मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो लाइक कर लीजिएगा, साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। ये ऐसी सूचना होती है जो कि आपकी कैरियर से रिलेटेड होती है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अठारह सौ चौरानवे पदों की लिखित परीक्षा 11 अप्रैल को। जी दोस्तों, बता दें कि junior एडेड जूनियर हाई स्कूल में जो परीक्षा जो विज्ञप्ति थी वो जारी हो गई है, जिसकी सूचना कल भी दी गई थी। आज के सभी समाचार पत्रों में ये खबर छाई है। 22 फरवरी से होंगे ऑनलाइन आवेदन, प्रधानाध्यापक व सहायक अध्यापक की अलग होगी लिखित परीक्षा। बता दें दोस्तों कि प्रदेश के तीन हजार उनचास शासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल के लिए शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा ग्यारह अप्रैल को होगी। प्रधानाध्यापक के तीन सौ नब्बे व सहायक अध्यापक के एक हजार पाँच सौ चार सहित कुल अठारह सौ चौरानवे पदों की परीक्षा अलग अलग कराई जाएगी। ढाई घंटे की परीक्षा में कुल एक सौ पचास सवाल पूछे जाएंगे। शासन ने भर्ती की समय सारणी व पाठ्यक्रम जारी कर दिया है। विज्ञापन अठारह फरवरी को जारी होगा, जबकि ऑनलाइन आवेदन बाईस फरवरी से लिए जाएंगे। जी दोस्तों, तो एक लाइक तो बनता है, या लाइक कर दीजिएगा और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। प्रदेश सरकार ने चार दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school junior high school अध्यापकों की भर्ती और सेवा की शर्त शर्तें के सातवें संशोधन को मंजूरी दी थी। विशेष सचिव आर बी सिंह ने भर्ती के नियम और पाठ्यक्रम के साथ ही समय सारणी जारी कर दी है। तो दोस्तों बता दें कि कट ऑफ अंक तय कर दिया गया है। भर्ती परीक्षा के उत्तीर्ण तय अंक तय हैं। सामान्य वर्ग का कटा पंचानवे व आरक्षित वर्ग का साठ प्रतिशत रहेगा। उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल अध्यापक भर्ती व सेवा नियमावली उन्नीस सौ अठहत्तर सातवां संशोधन के अनुसार मेरिट तैयार की जाएगी। ढाई घंटे की परीक्षा में एक सौ पचास प्रश्नों का जवाब देना होगा और भाषा, विज्ञान, गणित और सामाजिक विषय पर विशेष जोर। सहायक अध्यापक चयन के लिए भाषा, विज्ञान, गणित और सामाजिक विषय की स्नातक स्तरीय पाठ्यक्रम पर लिखित परीक्षा होगी। अभ्यर्थियों को इन चार विकल्पों में से एक चुनना होगा। वहीं सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र सभी के लिए अनिवार्य होगा। भाषा में भी संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी में से किसी एक का चयन करना होगा। पहले प्रश्न पत्र में पचास प्रश्न सामान्य अध्ययन के और दूसरे प्रश्न पत्र में सौ प्रश्न संबंधित विषय के होंगे। इन्हीं विषयों का पाठ्यक्रम जारी किया गया है। तो बता रहे दोस्तों कि आपकी जो समय सारणी उसको ध्यान दीजिए। विज्ञापन विज्ञापन जो है वह अठारह फरवरी को, ऑनलाइन आवेदन के लिए पंजीकरण बाईस फरवरी, पंजीकरण की अंतिम तारीख आठ मार्च, आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख नौ मार्च, आवेदन पूरा करके प्रिंट लेने की अंतिम तारीख दस मार्च, परीक्षा केंद्रों का निर्धारण तेईस मार्च, परीक्षा का प्रश्न पत्र पाँच अप्रैल को आ जाएगा। दोस्तों लिखित परीक्षा ग्यारह अप्रैल को होगी।
सहायक अध्यापक सुबह नौ से ग्यारह तीस बजे तक। और बता दें दोस्तों कि प्रधानाध्यापक प्रथम प्रश्न पत्र दोपहर एक से तीन तीस तक। तो दोस्तों ये रहा आज के समाचार पत्रों की खबरें और आज आगे भी हम बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अब ध्यान दीजिए कि अब जो है P S CLASSES आपके लिए बिल्कुल फ्रेश बैच जो है आ, मतलब ग्यारह तारीख आज है, आज से लेकर के अब पंद्रह तक जो है, पंद्रह तारीख तक जो है आपके लिए एडमिशन ओपन कर दिया है। तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप व्हाट्सएप करके अपनी एक सीट सुनिश्चित कर देते हैं। और P S CLASSES से जुड़ने का मतलब दोस्तों, जुड़ने का मतलब कि आपकी एक सीट सुनिश्चित हो जाएगी। और ख़ास रूप से आप ध्यान दीजिएगा कि special batch for language teacher मतलब इंग्लिश का भी एक स्पेशल बैच चलेगा जो कि आपकी भाषा है, सौ नंबर के आ, उससे जो है क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों आप जानते हैं कि आपको प्रशांत सर ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं और इंग्लिश की तो बात ही नहीं पूछनी है, इंग्लिश में तो एक जलवा चलेगा, साथ ही साथ अन्य विषयों पर भी चलेगा। तो आप जो है जल्दी से दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप करके अपनी एक सीट सुनिश्चित कर लें और अभी नहीं तो कभी नहीं, इस बार चूकना नहीं है। बहुत करीब आपकी परीक्षा है ग्यारह अप्रैल को। तो दोस्तों हमारी ऑनलाइन क्लास के लिए भी आप व्हाट्सअप नंबर पर आ, व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप करके इंक्वायरी ले सकते हैं कि किस ऐप को डाउनलोड करके कैसे जो है आपको हमारी ऑनलाइन कक्षाएं मिलेंगी। तो फिर सुन लीजिए, व्हाट्सअप नंबर है चौरानवे तिरपन चौंतीस बयालीस बयालीस। चलिए दोस्तों बात करते हैं दरोगा के 9400 पदों पर भर्ती जल्द। बता दें दोस्तों कि यूपी पुलिस में दरोगा के 9400 पदों पर जल्द भर्तियां होंगी। पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। बोर्ड के अफसरों के अनुसार यह भर्तियां नागरिक पुलिस में उपनिरीक्षक और पीएससी में प्लाटून कमांडर के पदों पर होगी। भर्ती की औपचारिक घोषणा कुछ दिनों में की जाएगी, इसके बाद विज्ञापन प्रकाशित होगा। तो दोस्तों देखिए, अब धीरे धीरे आपकी जो विज्ञप्तियां आ रही हैं, दरोगा का भी स्पेशल बैच चलेगा जिसके लिए आप व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। बाकी दरोगा के लिए, यूपीपी के लिए एक स्पेशल हमारा क्लास चल रहा है हिंदी का, जो कि ट्रिकी सॉन्ग के माध्यम से, उसको जाकर के प्लेलिस्ट में देखें। दोस्तों आज के समाचार पत्रों में ये भी खबर छाई है, प्राविधिक सहायक भर्ती के लिए प्रमाण पत्रों का परीक्षण उन्नीस से, कृषि सेवा वर्ग तीन में प्राविधिक सहायक ग्रुप सी के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा में अहर पाए गए सात सौ पैंतालीस अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों के परीक्षण उन्नीस से पच्चीस फरवरी के बीच होगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी एस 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 सी इसका कार्यक्रम जारी कर दिया है। आयोग की सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री ने बताया कि अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का मिलान आयोग के पिकअप भवन स्थित कार्यालय में प्रतिदिन तीन पालियों में होगा। पहली पाली में सुबह दस बजे, दूसरी में दोपहर बारह बजे और तीसरी पाली में दोपहर तीन बजे से प्रमाण पत्रों का परीक्षण किया जाएगा। प्रत्येक पाली में पैंतालीस पैंतालीस अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। जी दोस्तों, अब देखिए क्या है, कैसे कैसे परीक्षाएं होंगी उसी के बारे में यहाँ पर दिया है कि दो पालियों में प्रधानाध्यापक के लिए होगी लिखित परीक्षा। बता दें दोस्तों कि 11 अप्रैल को सुबह 9 से 11:30 बजे तक सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा होगी, जिसके बारे में मैंने अभी बताया। और प्रधानाध्यापक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा दो पालियों में होगी। ध्यान दीजिएगा, पहली पाली में दोपहर 1 से 3:30 बजे और दूसरी पाली में शाम 4:30 से 5:30 बजे की होगी। और 16 अप्रैल को उत्तरमाला वेबसाइट पर जारी की जाएगी। इस पर 20 अप्रैल तक ऑनलाइन आपत्तियां प्राप्त कर 4 मई तक उनका निस्तारण किया जाएगा। 7 मई तक संशोधित उत्तरमाला को वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। 11 मई को परीक्षा का परिणाम जारी किया जाएगा। तो दोस्तों देखिए, सारा कार्यक्रम जो है विस्तृत जारी कर दिया गया है। अब आपको कमर कस लेना है, अब आपको कमर कस लेना है, तैयारी के लिए जुड़ जाना है। और आपके साथ PS CLASSES भी कमर कस चुका है और बेहतरीन कंटेंट देने के लिए तैयार है। तो आप जो अब देर न करें, दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप व्हाट्सएप करके अपनी एक सीट सुनिश्चित कर लें। आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको कॉल किया जाएगा, आपसे संपर्क साधा जाएगा। तो 11 मई को परीक्षा का परिणाम जारी किया जाएगा। सहायक अध्यापक के लिए लिखित परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे, जो कि बताया जा चुका है। पहले पत्र में क्या है, सामान्य ज्ञान के 150 प्रश्न और द्वितीय प्रश्न पत्र में संबंधित विषय के 100 प्रश्न। तो याद रखना कि सामान्य ज्ञान के साथ साथ इसमें बहुत बड़ी चीज आपके साथ है, वो क्या है, 100 प्रश्न हैं जो कि आपके विषय से संबंधित हैं। तो 50 प्रश्न के साथ साथ अगर जिसने 100 प्रश्न में जो है ना बाजी मारी, उसका सिलेक्शन कंफर्म है। तो ध्यान दीजिएगा, इसके लिए PS CLASSES आपके लिए कमर कस चुका है और तैयारियां जबरदस्त कराएगा। जी दोस्तों, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और आगे बात करते हैं, अतिथि प्रवक्ता के लिए साक्षात्कार का कार्यक्रम जारी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में 9 विभागों में अतिथि प्रवक्ता भर्ती के लिए बुधवार को साक्षात्कार का कार्यक्रम जारी कर दिया गया। पीआरओ डॉक्टर जया जया कपूर के अनुसार शिक्षा शास्त्र विभाग के लिए 15 फरवरी को इंटरव्यू होगा। मानव विज्ञान, अरबी, फारसी, व्यवहार और संज्ञानात्मक विज्ञान के लिए 17 को, संगीत दृश्य कला के लिए 18 को, फिल्म एवं थिएटर, मास कम्युनिकेशन, शारीरिक शिक्षा विभाग के लिए 19 फरवरी को इंटरव्यू होगा। जी दोस्तों, और देखिए एक बहुत बड़ी खबर यहां पर आपको दिख रही है, आयोग शीघ्र आयोजित कराए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा योगी। मुख्यमंत्री ने की उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अधिकारियों के साथ बैठक। बता दें दोस्तों, <clears throat> मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग मतलब यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा अपनानी अपनाई जाने वाली द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के तहत प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीटी का आयोजन शीघ्र करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही उन्होंने आयोगों द्वारा आयोजित होने होने, आयोजित होनी भर्ती परीक्षाओं के परिणाम भी जल्द घोषित करने के भी निर्देश दिए हैं, ताकि सभी विभागों में रिक्त पदों पर तेजी से भर्ती की प्रक्रिया को पूरी किया जा सके। तो मुख्यमंत्री बुधवार को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी के आयोजन के संबंध में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के चेयरमैन समेत अन्य अधिकारियों के साथ बैठक कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सभी सरकारी विभागों में रिक्त पदों पर भर्ती सरकार की प्राथमिकता है और इस पर तेजी से काम भी शुरू हो चुका है, इसीलिए पीईटी पेट कराने की तैयारियां में तेजी से पूरा किया जाए। उन्होंने रिक्त पदों पर भर्ती के लिए पारदर्शी और निष्पक्षता निष्पक्ष परीक्षा कराने पर जोर देते हुए कहा कि इसमें योग्य अभ्यर्थी का चयन हो सकेगा। तो मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान में लोक सेवा आयोग में पुलिस भर्ती बोर्ड सहित सभी चयन आयोगों की परीक्षा और भर्तियां प्रक्रिया के प्रति अभ्यर्थियों का भरोसा बहाल हुआ है। इसके मद्देनजर भविष्य में भी परीक्षा और भर्ती कार्यक्रम को मिशन रोजगार तहत के तहत पूरी तेजी के से संचालित किया जाएगा। तो दोस्तों बता दें कि अब जो है लगभग आपका जो यूपी ट्रिपल एस सी है ये भी एक्टिव हो गया है और आपको जो है अब पेट परीक्षा का आयोजन बहुत जल्द देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साथ जो आपकी जो बहुप्रतीक्षित लेखपाल का <clears throat> जो भर्ती आने वाला है वो देखने को मिलेगा। तो दोस्तों <clears throat> ये था आज के समाचार पत्रों की खबर और बस आपसे यही कहना है कि अभी नहीं तो कभी नहीं, अब चुकना नहीं है दोस्तों। Strike the iron when it is hard. अब वो समय आ गया है कि जब आपको मेहनत पूरी लगन तनमन से करना है और एक अच्छे शिक्षण संस्थान का भी चयन करना है, क्योंकि उसी के ऊपर आपकी जो है सफलता सुनिश्चित करेगी। तो दोस्तों किसी भी संस्थान में प्रवेश लेने से पहले एक बार आप ज़रूर जो है सोचें, विचारें, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का सवाल है। और अब जो है <clears throat> हमने कहा कि सोच विचार के बाद जो है आप हमारे डेमो क्लास भी देख सकते हैं, ऑनलाइन भी आप हमारे क्लासेस ले सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको दिए जाएंगे। तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर चौरानवे तिरपन चौंतीस बयालीस बयालीस पे अतिशीघ्र व्हाट्सएप करके अपनी एक सीट सुनिश्चित कर दीजिए, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं। जी दोस्तों, आपका दिन मंगलमय हो। एंड तक आपने वीडियो को देखा। Thank you so much everyone.